नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। ये हमारा स्पेशल प्रोग्राम है ऊंची उड़ान। ऊंची उड़ान में आज हम बात करेंगे उन बच्चों के बारे में जो 10वीं और 12वीं पास कर चुके हैं और अपने भविष्य की ओर आगे बढ़ रहे हैं। कुछ लोग तो इंजीनियर, डॉक्टर बन जाते हैं, लेकिन कुछ बच्चे जो हैं वो सरकारी जॉब में जाना चाहते हैं, जिसके लिए उनको एक बड़े-बड़े एग्जाम्स होते हैं, उसको क्रैक करना होता है। इस एग्जाम्स की तैयारी कैसे करें, किस तरह से अपना दिनचर्या बनाएं, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं नीरज जी, जो 26 सालों से इन्हीं इसी पर वर्क कर रहे हैं। सबसे पहले नीरज सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है Prabhasakshi में।
Thank you ma'am.
Sir, आप तो आ, पहले स्टार्टिंग से ही जो बच्चे आ, सरकारी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं उनको किस तरह से पढ़ाई करनी चाहिए, थोड़ा सा इस पर।
जैसा कि आपने अभी बताया कि कुछ बच्चे तो डॉक्टर, इंजीनियरिंग फील्ड में चले जाते हैं और कुछ लोग गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहते हैं। उनके लिए ये ज़रूरी है कि वो Competition Exam की तैयारी तैयारी करके ही उस एग्ज़ाम को दें। बिना तैयारी के एग्ज़ाम बिना तैयारी के एग्ज़ाम एग्ज़ाम देने से उनको प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। इसके लिए ज़रूरी है अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पर वो जाकर के उनकी तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि वहाँ से तैयारी करने के बाद वो अपनी सेल्फ प्रैक्टिस ज़रूर करें, जैसे reasoning, mathematics, GK and English. ये मेन मेन चार सब्जेक्ट हैं जो कि Competition Exam में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो इसके लिए यही ज़रूरी है कि मतलब वो आठ से दस घंटे की स्टडी उनको प्रॉपरली करनी पड़ेगी। उनको अपनी जो पर्सनल लाइफ है थोड़ा सा उससे अलग हटके थोड़ा चलना पड़ेगा। थोड़ा टफ है लेकिन नामुमकिन नहीं है।
सर, जैसे इंग्लिश की बात की जाती है, इंग्लिश थोड़ा सा लोगों जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उनके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है और उनको थोड़ा जल्दी समझ में नहीं आती है। इंग्लिश की तैयारी किस तरह की जाए?
देखो, इंग्लिश के लिए आ, कोई चैप्टर चैप्टर से क्वेश्चन तो नहीं आने वाला है, उसमें एक ही ग्रामर ज़्यादा आती है। तो ग्रामर की तैयारी जब वो जिस भी इंस्टीट्यूट में जाएंगे वहाँ पे टीचर अच्छे होते हैं। जो पुराने इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे बाजीराव है या केडी कैंपस है, पैरामाउंट हैं, चाणक्य हैं, ये काफ़ी फेमस इंस्टीट्यूट्स हैं। तो इस, इस इसमें क्योंकि ये काफ़ी पुराने समय से ये लोग इस फील्ड में हैं और इनके पढ़ाए हुए बच्चे काफ़ी लोग जो मतलब गवर्नमेंट फील्ड में भी गए हैं, तो आप मतलब वहाँ जाके बच्चा ये सब सीख सकता है।
और सर, जो सामान्य ज्ञान होता है उसका एरिया, मतलब मुझे लगता है कि 200 नंबर के पेपर में सामान्य ज्ञान कम से कम 100 नंबर का आता है उस तरीके से, तो उसके लिए कैसे अपनी जनरल नॉलेज स्ट्रॉन्ग की जाए?
तो जीके के लिए सबसे अच्छी बा, बात ये मैं कह, कहना चाहूँगा, जो हमने बचपन में जो भी बुक्स पढ़ी हैं, एसएसटी वगैरह की बुक पढ़ी हैं, जीके कोई ऐसा नहीं है कि जो सामान्य ज्ञान है कि हमारे को मतलब कहीं इधर उधर से आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी हमने बचपन से हमने बुक्स पढ़ी हैं उन्हीं में से ही क्वेश्चंस आ जाते हैं। प्लस ये कि हमें अदर कंट्रीज़ के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, उनकी करेंसी के बारे में जानकारी होनी चाहिए, उनके स्टेट्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए, उनकी कैपिटल के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो अगर हम ओवरऑल ये सब जानकारी रखेंगे, प्लस अब तो सोशल मीडिया का ज़माना, उसमें गूगल्स वगैरह पे भी जा कर के आप सर्च कर सकते हैं, फिर करंट अफेयर की बुक्स हैं, न्यूज़पेपर आप पढ़ें, न्यूज़ देखें, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा।
जी सर। और सर मैथमेटिक्स बहुत, जैसे पहले भी हम इस पर चर्चा कर चुके हैं मैथमेटिक्स के, क्योंकि जो नॉर्मल जो टेंथ तक हम मैथ पढ़ते हैं उससे काफ़ी डिफरेंट होती है जो कंपटीशन एग्ज़ाम्स की मैथ होती है, तो उसके लिए क्या चीज़ें?
जैसा कि हम जो बात कर रहे हैं कंपटीशन एग्जाम पे ही बात कर रहे हैं, तो उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैथमेटिक्स के लिए आते हैं। तो उसमें हम ऐसा नहीं कर सकते किसी क्वेश्चन को हम पढ़ करके उसको बहुत लेंदी बना करके सोल्व करें, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत लिमिट होता है। तो उसके लिए कि हमारे को ट्रिक्स सीखनी होती हैं, तो वो ट्रिक्स जो अच्छे टीचर्स हैं उनके द्वारा आप पढ़ेंगे तो वो ट्रिक्स आपको ईजिली समझ में आएंगे, उससे आप जल्दी से उस क्वेश्चन को कर पाएंगे ताकि आप वो उतने टाइम लिमिट के अंदर पूरा पेपर कंप्लीट कर सकें।
तो सर आपने जैसे चारों सब्जेक्ट के बारे में बता दिया है सारी चीज़ों, कुछ किताबें अगर आप बच्चे खरीदने जाएं, किन किताबों से पढ़ाई की जा सकती है?
तो बुक्स के बारे में तो मैं, मैं किसी कंपनी का कोई प्रचार देखो मैं नहीं करना चाहूँगा, लेकिन बुक्स में यही है कि आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं किस बुक की क्या रैंकिंग चल रही है, राइटर कौन सा अच्छा है, प्लस जहाँ भी जिस इंस्टीट्यूट में भी जाएंगे आप लोग तो वहाँ पर उसको पूरी अच्छी तरीके से गाइडेंस दी जाएगी बच्चे को।
सर आजकल ना क्या हो रहा है कि आ, पैसा कमाने एक बिजनेस बन गया है, इस तरीके से बच्चों को सही गाइडेंस नहीं दी जाती है और पैसा एक फेक इंस्टीट्यूट, एक जिसे कहा जाए फेक इंस्टीट्यूट बहुत सारे हो गए हैं, तो उसका चयन किस तरह करें?
जैसा कि आपने कहावत सुनी होगी कि नया नौ दिन और पुराना सौ दिन, तो इसके लिए ज़रूरी है जो आपके सीनियर्स हैं कहाँ पढ़ते थे वो, उन्हें वहाँ पे कौन सी फैकल्टी अच्छी मिली, तो वो सीनियर्स से डिस्कस करें। और प्लस ये है कि पूरी जानकारी लेने के बाद ही उन इंस्टीट्यूट में एडमिशन लें, क्योंकि एक बार आपने अगर वहाँ पे मनी आपकी चली गई तो वो वापस तो फिर नहीं आती है। तो इसके लिए चयन करने के लिए ज़रूरी है कि आप सीनियर्स से ज़रूर मिलें, डिस्कस करें, या कोई वहाँ पे पढ़ा हो कि मैं वो इंस्टीट्यूट कैसा है, वहाँ की फैकल्टी कैसी है, तो ये सब का आपको आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
सर आज आज जैसे पुराने बच्चों में और आज के बच्चों में आप फ़र्क देखते होंगे, आज के बच्चे थोड़ा सा बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया से जुड़ गए हैं, सोशल मीडिया उनको लगता है हम इंटरनेट पे पढ़ाई कर सकते हैं, तो उन बच्चों को जो इंटरनेट से पढ़ाई करने को ज़्यादा अच्छा मानते हैं उनके लिए आप क्या कहेंगे? क्योंकि किताबें तो अपनी वही वैल्यू रख रही हैं उसी जगह, तो आप उन बच्चों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, internet is not our friends, books are our friends. Books की जो नॉलेज है वो वो कभी भी नहीं भूल सकते हम लोग, क्योंकि हम बुक में अंडरलाइन कर सकते हैं, बुक में बुक से हम की पॉइंट बना सकते हैं। लेकिन अगर आप सोशल मीडिया से मान लो कोई टॉपिक पढ़ रहे हो, उसमें कैसे आप अंडरलाइन करोगे, कैसे की पॉइंट बनाओगे, वो नहीं बना सकते। बुक्स तो बहुत ज़रूरी हैं, बुक्स के बिना तो मतलब इम्पॉसिबल है किसी भी चीज़ की स्टडी करना। Books is necessary for our life.
Sir बहुत बहुत इन तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद।
तो देखा आप लोगों ने कि किस तरह सर ने बताया कि अगर आप कंपटीशन एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप किस तरह से पढ़ाई करें, कैसे जो चार सब, चार सब्जेक्ट हैं उन पर पूरी तरह से फोकस करें। ऐसे ही तमाम टिप्स के लिए, देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। अगले हफ्ते फिर से मुलाकात होगी एक नई उड़ान के साथ। मैं रेनू फिलहाल आपसे विदा चाहती हूँ। नमस्कार।